सब्सक्राइब कीजिए Aao Ghar Sajaye चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता।
Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं अपने चैनल में एक न्यू डिज़ाइन का कैप लेकर आई हूँ जो बेबी के लिए है और उसके लिए उसके लिए मैंने दो कलर का बूल लिया हुआ है और यहाँ पे नाइन नंबर की सिलाई ली हुई है। तो चलिए हम इसमें फंदे डालना शुरू करते हैं। तो देखिएगा, फंदे डालने के लिए हमने यहाँ पे डबल वूल कर ली है और यहाँ पे हम फंदे डालना शुरू करेंगे। फंदे हमें ज़्यादा टाइट नहीं डालने हैं। अगर आपका हाथ ज़्यादा टाइट है तो आप क्या कर सकती हैं, दो सिलाइयाँ लेकर भी इसमें फंदे डाल सकती हैं। देखिए इस तरीके से, ऐसे आपको जो भी तरीका फंदे डालने का इजी लगे आप ऐसे फंदे डालिएगा। और यहाँ पे हम साठ फंदे डालेंगे। तो देखिएगा, हमने अपनी सिलाई पे यहाँ पे साठ फंदे डाल लिए हैं। साठ फंदे डालने के बाद में क्या करना है, ये सारी सिलाइयाँ हमें उल्टी बनानी है। आप कोई बॉर्डर भी बना सकते हैं यहाँ पे, उल्टे सीधे का जो बॉर्डर बनाना चाहते हैं वो बनाइएगा। कोई भी इसमें बॉर्डर आप डाल सकते हैं जो डिज़ाइन आपको अच्छी लगे। उसके बाद में देखिए पूरा मैं यहाँ पे उल्टे उल्टे का बॉर्डर बनाऊंगी दोनों साइड से ऐसे। तो ये बना लेते हैं। तो देखिएगा फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे बॉर्डर बना लिया है आठ सिलाइयों का, एक दो तीन चार, आठ सिलाइयाँ बनाई हैं तो ये चार रो बन के कंप्लीट हुई हैं। अब देखिए इसके उल्टी साइड में जाएंगे हम और यहाँ से हम हमारा जो दूसरा कलर है उसको अटैच कर लेंगे। कलर हमें उल्टी साइड से ही अटैच करना है। देखिए इस तरीके से, और इसको साथ में ले लेंगे हम ऐसे, और ये पूरी सिलाई उल्टी बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिएगा, उल्टी सिलाई बनाने के बाद में फिर से हम इसकी सीधी साइड में हैं तो क्या करना है, पहला फंदा हम उतार लेते हैं और यहाँ से हम सीधे फंदे बनाएंगे। दो तीन चार पाँच छः और ये सात, दो चार छः सात, सात फंदे हमने बना लिए। सात फंदे बनाने के बाद में धागे को अपनी साइड किया और इस तरीके से हमने एक जाली डाली, एक जाली पड़ गई। फिर से धागे को अपनी साइड किया और ये दूसरी जाली डाली। ठीक है, दो जाली पड़ गई। उसके बाद में फिर से हम सात फंदे बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात। सात फंदे बनाने के बाद में फिर से धागे को अपनी साइड करेंगे और ये देखिएगा एक जाली, धागे को अपनी साइड करते हुए दूसरी जाली, फिर से सात फंदे बनाने हैं हमको यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, धागा अपनी साइड, एक जाली, फिर से अपनी साइड धागा और ये दूसरी जाली, फिर से सात फंदे बनाएंगे। और देखिएगा सात फंदे बनने के बाद में फिर से हमें यहाँ पे जाली डाल देनी है। एक धागे को अपनी साइड किया फिर से, और ये दो। लास्ट में ये छह फंदे हैं हमारे पास में, इनको हमें सीधा ही बना लेना है। अब उल्टी साइड में जाएंगे तो हमें सारे फंदे उल्टे बनाते हुए कंप्लीट कर लेने हैं। ये देखिए ऐसे पूरी सिलाई उल्टी बनानी है। उल्टी साइड की सिलाई बनाने के बाद में फिर से हम सीधी साइड में हैं, तो अभी हमने यहाँ पे सात फंदे बनाए थे सीधे, अब हम यहाँ पे आठ फंदे बनाएंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। आठ फंदे कैसे हुए? जैसे कि हमने यहाँ पे जाली बनाई थी, जाली से जो फंदा बढ़ा उसको यहाँ पे हमने बना लिया तो आठ फंदे हो गए। अब यहाँ से देखिएगा ये जाली आ चुकी है, इस तरीके का आपका आएगा बनने के बाद में, तो आपको यही ध्यान रखना है यहीं से हमें जाली डालनी है। तो फिर हम धागे को अपनी साइड करेंगे और देखिए इस फंदे पे हमने ऐसे जाली डाल दी, ठीक है। अब इस वाले फंदे पे भी हम जाली डाल देंगे, जैसे कि पहले हमने दो दो फंदे पे किया हुआ था वैसे ही करेंगे। ये देखिए इधर के भी फंदे हम ऐसे ही बना लेंगे। फिर आपको गिनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जब आप ऐसे बनाते जाएंगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि हमें जाली यहाँ पे डालनी है। देखिएगा ये देखिए ये आ चुका है ये वाला फंदा, तो इसको भी हम इस साइड बना लेंगे। उसके बाद में इस तरह की जो चैन होगी यहाँ पे, उसके लिए हम धागे को अपनी साइड में करेंगे और इस पे हम जाली डाल देंगे। ये देखिए फिर से धागे को अपनी साइड करेंगे और ये दूसरी जाली डाल देंगे इस तरीके से, और ये सारे फंदे बना लेंगे। जहाँ पे जाली दिखाई देगी वहाँ पे हम जाली डालेंगे। ऐसे ही करते हुए हम ये पूरी सिलाई बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिएगा इस तरीके से यहाँ पे ये दो सिलाइयाँ बन के कंप्लीट हो चुकी हैं और दोनों में मैंने ये जालियाँ डाल ली हैं। अब हम पीछे के साइड से फिर अपना ब्लू कलर अटैच करेंगे और फिर से ब्लू कलर से दो सिलाइयाँ बनाएंगे और इसी तरीके से जहाँ पे हमारी जाली पड़ी हुई है वहीं पे हम जाली डालते हुए ये आगे की साइड बढ़ाते जाएंगे, यानी कि दो दो सिलाइयाँ हमें दोनों कलर से बनानी है। तो यहाँ से हम अपना ब्लू कलर अटैच कर लेते हैं पीछे की साइड से।
ये देखिएगा, जब पीछे की साइड की सिलाई बनाते हैं तो कोई भी फंदे को हमें घटाना बढ़ाना भी नहीं है, सीधे जो फंदे जैसे हैं उनको बिल्कुल वैसे ही बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। तो इनको बना लेते हैं। तो देखिएगा, उल्टी साइड से ब्लू कलर जोड़ने के बाद में हम फिर से इसकी सीधी साइड में हैं। तो अभी हमने यहाँ पे आठ फंदे बनाए थे, अब की बार में हम यहाँ पे नौ फंदे बनाएँगे, यानी कि जाली से हमारे जो फंदे बढ़ रहे हैं उसी हिसाब से यहाँ पे हम इनको बनाएंगे। और हर एक सिलाई पे हमें जाली डालनी है। पीछे की साइड से हमें कोई जाली नहीं डालनी, लेकिन सीधी साइड से हमें यहाँ पे जाली डालनी है। देखिएगा इस तरीके से आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कहाँ से हमें जाली डालनी है। स्टार्टिंग में देखिए दो, चार, छः, आठ और एक नौ, नौ फंदे बना लिए हमने। धागे को अपनी साइड किया और इस तरह की जो चैन आएगी वहीं से हमें जाली डालना शुरू करनी है। ये देखिए एक जाली पड़ गई, धागे को अपनी साइड किया, दूसरी जाली पड़ गई। इसी तरीके से हमें आगे तक बनाना है। आपको छोटा बड़ा जैसा भी बनाना उसके हिसाब से यहाँ पे जाली डालिएगा। तो आगे बनाते हैं, कितनी जाली डालते हैं उसके बाद में मैं आपको पूरा बताऊंगी। तो देखिएगा फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दस जालियाँ डाल ली हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। तो देखिए दस जालियाँ डालने के बाद में अब हमें क्या करना है, यहाँ से अब हम कोई जाली नहीं डालेंगे। और आप जालियों से नहीं समझ में आता आपको तो इस तरीके से देखिए दो, चार, छः, आठ और ये दस, यानी कि हमने ये दो दो सिलाइयाँ बनाई हुई हैं दोनों कलर से। आप देखिएगा यहाँ से हमें क्या करना है। अब यहाँ से ध्यान से देखिएगा, ये तीन फंदे हैं और ये चैन वाला फंदा जो बीच का है, ये देखिए ये वाला है जिसमें हम जाली डालते थे, तो ये वाला बीच का फंदा चैन वाला है, बाकी ये तीन फंदे हैं। तो अब हमें क्या करना है, देखिए इस फंदे को हमने निकाला और इस फंदे को भी निकाला, इस फंदे को हमने ऐसे कर लिया और जो आगे वाला फंदा था उसको हमने पीछे कर दिया और जो चैन वाला जो फंदा था उसको हमने ऐसे करते हुए आगे की साइड कर लेना है। ये देखिए ऐसे, और ये तीनों फंदों को अपनी सिलाई में ऐसे ले जाके थोड़ा सा ढीला करेंगे, पीछे की साइड में ऐसे ले जाके तीन फंदे का एक फंदा बना देना है। देखिए कुछ इस तरीके से। फिर से बाकी फंदों को हम उल्टा बनाएंगे।
और इस वाली जाली को और बताते हैं किस तरीके से घटाना है इधर वाले में। इतने फंदे जब तक हम बना लेते हैं तो देखिएगा फिर से हम ये तीन फंदों के पास में आ चुके हैं। एक बार आप ध्यान से देख लीजिएगा, ये फंदा हमने उतारा और इस फंदे को भी उतारा। जो बीच वाला फंदा है इसको हमने ऐसे पकड़ के रखा और आगे वाला फंदा था उसको बीच में कर लिया और जो बीच वाला फंदा था उसको ऐसे आगे की साइड में कर लिया, ऐसे। फिर तीन फंदे लेते हुए ये तीनों फंदों को हम लेंगे और ऐसे तीन का एक बना देंगे। बस ऐसे ही करते जाना है हमें सीधी सिलाई पर, और उल्टी सिलाई में हमें सारे फंदे उल्टे बनाने हैं और सीधी सिलाई में ये तीन फंदों का एक फंदा करते हुए हमें ये डिज़ाइन बना के कंप्लीट करनी है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने ये घटा लिए हैं। अब मेरे पास में यहाँ पे बारह फंदे बचे हुए हैं। अब क्या करना है, एक दो तीन चार, इस तरीके की एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लाइनें हमने ये दो दो कलर में बनाई थी। फिर बाकी जो बचे हुए थे फंदे हमने एक ही कलर से इसमें बनाकर कंप्लीट किया है। अब हमारे पास में जो बारह फंदे बचे हुए हैं उनको क्या करना है, आप ऐसे भी घटा सकती हैं, लेकिन मैं इनको एक सुई में भरूंगी। देखिएगा इसी में से मैंने धागा कट किया हुआ है और इसमें एक सुई परो ली है और ये सारे फंदे मैं इसके ऊपर ले लूँगी। आप निकाल कर भी ले सकती हैं और ऐसे एक एक करते हुए भी ये सारे फंदे अपनी सुई के ऊपर ले लीजिए। इस तरीके से सारे फंदे हमने अपनी एक सुई में परो लिए हैं। इसको टाइट से बंद कर देंगे और इसको इस तरीके से उल्टा करके इसकी सिलाई कर लेंगे एंड तक पूरी। अगर बीच में यहाँ पे आप कोई पम-पम वगैरह लगाना चाहती हैं तो ये खुला छोड़ दीजिएगा, ये बाद में भर जाएगा। और नहीं लगाना चाहते तो अभी से यहीं से सिल के नीचे तक पूरा सिल के कंप्लीट कर लेना। यहाँ पे देखिए बराबर दोनों हिस्से को करते हुए पूरा हम इसकी सिलाई कर लेंगे। देखिएगा फ्रेंड्स, मैंने इसको सिल लिया है। सिलने के बाद में कुछ इस तरीके का बनके कंप्लीट हुआ है। ये देखिएगा कितना सुंदर लग रहा है। ये देखिए पूरा देखिएगा कितना सुंदर लग रहा है देखने में भी, बनाने में तो एकदम इजी है ही है। और ये बच्चे के साइज़ का, आप जितने भी बड़े बच्चे के साइज़ का बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से यहाँ पे जाली डालिएगा। और देखिए जो मैंने बनाया हुआ है ये साइज़ सिक्स मंथ के बच्चे को बहुत ही अच्छी तरीके से आ जाएगा। सो फ्रेंड्स, अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, जब तक के लिए बाय बाय।